So what's up guys, first of all welcome to our channel help hai beta.
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं जनरल नॉलेज के टॉप टेन क्वेश्चन जो कि हर एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपको इनको जरूर लर्न कर लेना चाहिए। इससे पहले हम वीडियो को शुरू करें, आप
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट आगे चल के मिस ना कर पाए। तो चलिए आगे चलते हैं।
फर्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जूट उद्योग के प्रमुख प्रतिद्वंदी कौन है? चीन, नेपाल, बांग्लादेश या फिर जापान। प्रत्येक प्रश्न के आंसर के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा। इसके आंसर के लिए आपका समय शुरू होता है अब। आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन बांग्लादेश। भारतीय जूट उद्योग के प्रमुख प्रतिद्वंदी बांग्लादेश है। क्वेश्चन सेकंड है, जादूगुड़ा का संबंध किससे है? लोहा के खनन से, अभ्रक के खनन से, यूरेनियम के खनन से या फिर तांबा के खनन से। आंसर ऑप्शन नंबर तीन यूरेनियम के खनन से। जादूगुड़ा का संबंध यूरेनियम के खनन से है। थर्ड क्वेश्चन है, सबसे पुरानी चालू परिकरणशाला कहाँ पर है? ब्रह्मास में, बसरा में, डिगबोई में या फिर टेक्सास में। आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन डिगबोई। सबसे पुरानी चालू परिकरणशाला डिगबोई में है। क्वेश्चन फोर है, Visvesvaraya iron and steel limited कहाँ पर स्थित है? बेंगलुरु में, भद्रावती में, मैंगलोर में या फिर मैसूर में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू भद्रावती में। विश्वेश्वरैया की iron and steel limited company Bhadravati में है। क्वेश्चन फाइव है, नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर है? सतलुज, कृष्णा, नर्मदा या फिर कावेरी नदी पर। आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर टू कृष्णा नदी पर। नागार्जुन सागर परियोजना कृष्णा नदी पर है। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और कमेंट बॉक्स में आप इन क्वेश्चंस का आंसर भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, कोयले से वाणिज्यिक रूप से पैदा होने वाली ऊर्जा को क्या कहते हैं? प्रकाश ऊर्जा, ताप ऊर्जा, गतिज ऊर्जा या फिर स्थितिज ऊर्जा। आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर टू ताप ऊर्जा। कोयले से वाणिज्यिक रूप से पैदा होने वाली ऊर्जा को ताप ऊर्जा कहते हैं। क्वेश्चन सेवन है, भारत में अंतर्राष्ट्रीय सुनामी चेतावनी प्रणाली को कब अपनाया गया? 2004 में, 2005 में, 2006 में या फिर 2007 में। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन 2006 में। भारत में अंतर्राष्ट्रीय सुनामी चेतावनी प्रणाली योजना को 2006 में अपनाया गया था। क्वेश्चन एट है, घटिया वस्तु की मांग कब गिरती है? कीमत बढ़ती है तब, कीमत घटती है तब, आय घटती है तब या फिर आय बढ़ती है तब।
Answer चला जाएगा ऑप्शन नंबर चार, आय बढ़ती है तब। जब लोगों की आय बढ़ती है तब वो घटी वस्तु को लेना पसंद नहीं करते, इसलिए घटी वस्तु की मांग तब गिर जाती है। क्वेश्चन नाइन है, भारत सरकार किससे सबसे ज़्यादा राजस्व कर एकत्रित करती है? नंबर एक प्रत्यक्ष कर, नंबर दो सीमा कर, नंबर तीन घाटे की वित्त व्यवस्था या फिर नंबर चार संयुक्त उत्पादन कर से। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से इसका आंसर आपने सोचना है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक प्रत्यक्ष कर। भारत सरकार प्रत्यक्ष कर से सबसे ज़्यादा कर एकत्रित करती है। Question ten and last question है, कौन सा निजी कॉरपोरेट क्षेत्र की बचत को दर्शाता है? कंपनी के कुल लाभ, शेयर धारकों का लाभांश, व्यय के अधिक आय या फिर अवतरित लाभ। उत्तर चला जाएगा अवितरित लाभ। निजी कॉरपोरेट क्षेत्र के बचत को अवितरित लाभ दर्शाता है। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए और कमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताइए कि आपको इन टेन क्वेश्चन में से कितनों का सही आंसर आता था। और ऐसे ही जनरल नॉलेज फुल फॉर्म्स और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन की वीडियो के लिए हमारे चैनल Help hai beta को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारे द्वारा डाली गई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.